इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं वाई पी पी के बारे में, YouTube partner program. इसका क्या एलिजिबिलिटी है, इसका क्या रिक्वायरमेंट है टू ज्वाइन, इसका ज्वाइन करने का क्या रिक्वायरमेंट है, इस वीडियो में हर एक चीज़ के बारे में मैं यहाँ पे बात करूँगा। और ये वीडियो जो मतलब न्यू है उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या एलिजिबिलिटी होने के लिए क्या क्या चीज़ का रिक्वायर्ड है, इस वीडियो में हर एक चीज़ के बारे में बात करेंगे, तो अंत तक बने रहना। So so hey guys, this is Navneet, you watching Creative Navneet. तो शुरू करते हैं। आइए जानते हैं YouTube partner program होता क्या है। YouTube partner program एक प्रोग्राम है जिसमें YouTube कुछ टास्क देते हैं, उसको कंप्लीट करना पड़ता है। अगर उस टास्क को आप कंप्लीट कर लेते हो तो आप YouTube partner program में ज्वाइन होने के लिए एलिजिबिलिटी हो जाते हो। तो कुछ इसका एलिजिबिलिटी रूल है, तो ये मैं बाद में आपके साथ शेयर करूंगा। पहले मैं आपको बता देता हूँ advantage of YouTube, disadvantage of YouTube होता क्या है, क्या हमको बेनिफिट इससे क्या है और लॉस क्या है, तो मैं बताता हूँ, तो वीडियो में बने रहना। अब नेक्स्ट है एडवांटेज ऑफ यूट्यूब। मैं चार पॉइंट को पॉइंट आउट किया हूँ। तो पहला है फ्री टू ज्वाइन। आपको यूट्यूब बनाने के लिए नो कॉस्ट, मतलब एक भी रुपया जेब से नहीं लग रहे हैं, नहीं आपको कोई कॉस्ट लग रहा है। तो एक एडवांटेज है कि हाँ, मतलब मेरे को कॉस्ट भी नहीं लग रहा है, मैं इसमें ज्वाइन हो सकता हूँ, एक एडवांटेज हो। सेकेंड मैं पॉइंट आउट किया हूँ, सेकेंड है, अब आपके पास एक अपॉर्चुनिटी है कि आप अपने वीडियो से पैसा अर्न कर सकते हो। तो सेकेंड एडवांटेज में मैं ये लिया हूँ। मैं तीसरा एडवांटेज लिया हूँ ईजी टू यूज, मतलब बहुत इजी वे में आप यूज कर सकते हो और पैसा भी अर्न इससे कर सकते हो। तो ये एक अच्छा एडवांटेज है इसका। नेक्स्ट है अपना इन्फॉर्मेशन किसी को बहुत जल्दी शेयर कर सकते हो। इन्फॉर्मेशन शेयर करने के लिए एक बहुत बड़ा एडवांटेज है यूट्यूब। तो मैं एडवांटेज के तो बात तो कर लिया, अब जानते हैं डिसएडवांटेज ऑफ यूट्यूब होता क्या है। डिसएडवांटेज ऑफ यूट्यूब में मैं तीन पॉइंट को मार्कआउट किया हूँ। पहला है कि आपका हर एक चीज़ पब्लिश हो जाएंगे, आपका कोई भी वीडियो हो कोई दूसरे आदमी देखेंगे, ये एक डिसएडवांटेज में मैं लेता हूँ। दूसरा मैं मार्कआउट किया हूँ जैसे कॉस्ट टू मेक मनी। जैसे आप मतलब वीडियो बनाते हो तो आपको ट्राइपॉड तो चाहिए, माइक तो चाहिए, फ़ोन का जो भी डाटा लग रहा है वो तो चाहिए। तो एक पॉइंट को डिसएडवांटेज में मैं ये भी लिया हूँ। तीसरा मैं पॉइंट आउट किया हूँ मैनी रूल एंड रेगुलेशन। आपके बहुत सारा रूल एंड रेगुलेशन यहाँ पर मेंटेन करना पड़ेगा। अगर आप नहीं करते हो तो आपको यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइन से बाहर कर देगी, आपका चैनल को डिसेबल कर देगी, आप कभी YouTube partner program में ऐड नहीं हो सकते हैं। तो ये चीज़ पर आपको ध्यान रखना पड़ेगा।
आप यूट्यूब का एडवांटेज और डिसएडवांटेज तो समझ गए होंगे। अब बात करते हैं eligibility to join YouTube partner program और उसमें क्या रिक्वायरमेंट होता है। मैं इस चीज़ में बात कर रहा हूँ। तो पहला है follow all the YouTube monetization policy. Monetization policy का कुछ पॉलिसी है उसको पूरा आपको मेंटेन करना पड़ेगा। अगर नहीं करते हो तो YouTube Partner Program में आप ऐड होने के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। तो आपको ये चीज़ में मार्कआउट करना पड़ेगा, आपके दिमाग में रखना पड़ेगा कि हाँ हमको मोनेटाइजेशन करवाना है, तो ये चीज़ को ध्यान में रखना पड़ेगा। दूसरा है कि यूट्यूब कुछ कंट्री को एलिजिबल किया है YouTube Partner Program के लिए। चलो अभी इंडिया में है, हम लोग को पता है कि अभी इंडिया में कुछ ऐसा भी कंट्री होगा जहाँ पर YouTube Partner Program का कोई एलिजिबिलिटी नहीं होगा, मतलब वहाँ होगा ही नहीं। तीसरा पॉइंट है कि आपको 4000 आवर वॉच टाइम होना चाहिए। तो 4000 वॉच टाइम कंप्लीट करने के करोगे तभी आप यहाँ पे ज्वाइन होगा। तो एक मैं डिफरेंस बता रहा हूँ, जैसे वॉच टाइम और व्यू बहुत अलग है। वॉच टाइम वो होता है कि आपका वीडियो कितना देर कोई देखता है। व्यू क्या होता है कि आपके वीडियो पर क्लिक करके बाहर भी चल जाता है तो व्यू में काउंट हो जाता है। तो ये डिफरेंस हो जाता है। तो यहाँ पर यूट्यूब का है एलिजिबिलिटी का रूल है कि यहाँ पर आपको 4000 आवर करना पड़ेगा। आपको कोई भी आदमी देखेंगे आपको 4000 जब आवर होंगे तब आप monetization के लिए एलिजिबल होंगे। चौथा है कि आपके पास 1000 सब्सक्राइबर होना चाहिए। अगर 1000 सब्सक्राइबर नहीं होते हैं तो आप YouTube Partner Program में ज्वाइन नहीं हो सकते हैं ना, कोई नहीं, मतलब आपको एनी हाउ 1000 सब्सक्राइबर नीड होगा वहाँ पे। पाँचवा यहाँ पर यूट्यूब की तरफ से है, आपको गूगल एडसेंस ऐड कर, करवाना पड़ेगा। आपको यूट्यूब कहता है कि आपको गूगल एडसेंस को आपको लिंक कराना पड़ेगा। लिंक कराने के लिए पहले आपको ये सब मेंटेन करना, 4000 आवर, यूट्यूब का monetization पॉलिसी, ये सब मेंटेन करना पड़ेगा। जब आपके हो जाते हैं तो आप रिव्यू के लिए भेजते हो, वहाँ पर नोटिफाई आ जाएगा यूट्यूब पर कि आप एलिजिबल हो गए हो, तो आपको रिव्यू के लिए भेजा जाएगा। आपके चैनल पे कोई कुछ गलती नहीं किए होंगे तो ठीक है, अगर गलती किए होंगे तो आपको एलिजिबल के लिए नहीं दिया जाएगा, तो आपको वहाँ से भेजा जाएगा कि क्या-क्या करेंगे तो एलिजिबल हो जाएंगे। तो YouTube Partner Program में ज्वाइन होने के लिए कुछ ये सब 4-5 चीज़ को आपको दिमाग में मार्कआउट करके रखना पड़ेगा। आपको समझना पड़ेगा पहले से कि हाँ ये गलती नहीं करें। अगर कुछ भी गलती करते हो तो आपको मतलब ऐड ही नहीं करेंगे वो लोग, तो ये मार्कआउट करके रखना पड़ेगा अगर आपको अर्न करना है यूट्यूब से। तो अगर इतना मेहनत किए, अगर आप एक भी चीज़ को कॉपीराइट स्टाइल लगा लिए, चाहे कॉपीराइट क्लेम भी लगा दिए, आपको बहुत बार लग जाएगा, तो आपको दिक्कत हो सकता है यूट्यूब चैनल पर। तो ऐसा करें कि आप किसी के कंसेप्ट नहीं मतलब लाएँ, अपना कंसेप्ट डालें, जो भी आपके पास स्किल में जो भी है, मतलब आप क्या दिखा सकते हो यहाँ पर सबके सामने। अगर आपके पास कोई अच्छा मतलब है, दिमाग में सोच है, तो आप दिखाकर और अच्छी मतलब रीच तक पहुंचकर आप यूट्यूब पे अच्छा खासा अर्निंग कर सकते हो। तो यूट्यूब एक अच्छा प्लेटफॉर्म है अर्न करने के लिए। अगर आपके पास कुछ अच्छा स्किल है, आपको मतलब कि हाँ हम कर सकते हैं, तो आप यूट्यूब पे आ सकते हो। नहीं तो आपको पाँच दिन में कोई बहुत बड़े काम नहीं कर लो यूट्यूब पर आके, आपको एक अच्छे टाइम देना पड़ेगा, क्योंकि आपको यहाँ पर चार हज़ार आवर कंप्लीट करना पड़ेगा। उसके लिए बहुत सारा टाइम आपको व्यस्त हो जाएंगे। तो आपको बहुत वीडियो भी डालना पड़ेगा, कौन सा वीडियो चलेगा आपका, कोई सा वीडियो नहीं चलेगा, उस पर बहुत सारा निर्भर करेंगे। और सब्सक्राइबर का भी बात हो जाती है कि हाँ एक हज़ार सब्सक्राइबर होना चाहिए। तो बहुत सारा ऐसा मार्कआउट है किया है यूट्यूब ने, ये यूट्यूब का ही साइट पर मैं देख के बता रहा हूँ। और बहुत ऐसा मतलब पीछे है monetization के लिए जब नोटिफाई आएगा तब वहाँ पर भेजा जाएगा, तब रिव्यू होगा, बहुत सारा ऐसा चीज़ है। तो इतना ही इतना ही समझो, अभी अभी न्यू हो तो अगर आपको जानना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसका पॉलिसी का लिंक डाल दूंगा, वहाँ पे आपको ज़्यादा अच्छे से जानना है तो वहाँ से देख लेना। मेरे को जितना पता था मैं यहाँ पर आपके साथ शेयर कर दिया। अगर आपको कोई लगे कि हाँ इसमें कमी है तो आप एक बार जाना, लिंक दे दूंगा मैं डिस्क्रिप्शन में, उसके चेक कर लेना। अगर आपको समझ में आए, अगर छूट गया होगा कुछ भी तो आपको यहाँ से देखने को मिल जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही, और मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक मेरे वीडियो को देखने के लिए, अगले वीडियो को देखने के लिए इंतज़ार करें, और मिलते हैं अगले वीडियो में।